अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं Rozeena Mazhar और आप देख रहे हैं food lovers. आज मैं बना रही हूं achar gosht बहुत ही मज़े का। ये है mutton की recipe. अगर आप चाहते हैं कि आपका achar gosht भी बहुत ही मज़े का बने तो recipe को अच्छे से नोट किया करें और इंग्रेडिएंट्स को भी अच्छे से नोट किया करें। सबसे पहले तो हम कुकर में ये सारी चीज़ें डाल देंगे, मिक्स है, ठीक है। इसमें है जी टमाटर, लहसुन और प्याज। ये जो सबज सबज सी स्टिक सी आपको इसमें नज़र आ रही है, ये हरा प्याज है, ठीक है। तो ये तकरीबन मेरे पास है वन के जी mutton है। तो ये बोनलेस भी है और बोन वाला भी है, ये मिक्स है। ये भी इसमें शामिल कर देंगे इस टाइम पे। और तकरीबन दो चम्मच ऑयल डाल देंगे, ठीक है। और साथ ही जाएगा नमक, सुरख मिर्च, हल्दी, काली मिर्च और सफ़ेद ज़ीरा। कुछ खड़े मसाले जाएंगे, लौंग, दालचीनी और इलायची, बड़ी इलायची। इसको अच्छे से मिक्स कर लें ताकि जो गोश्त का और पानी, प्याज का जो पानी है ये भी खुश्क हो जाए। और थोड़ा सा ऑयल इसलिए इसमें ऐड करना है, दो चम्मच तकरीबन ऑयल ऐड करना है ताकि जो कुकर है वो उसकी रबड़ जो है वो सीक्वेंस से चलती रहे नॉर्मली, ठीक है, सॉफ्टली चले। ये देखिए इस टाइम पे मैंने ऑयल ऐड कर दिया है तकरीबन दो चम्मच। इसको अच्छे से आप मिक्स करें। ये देखें अब इस टाइम पे इसमें शामिल कर देंगे तकरीबन पाँच कप पानी और इसको लगा देंगे स्टीम। मिलते हैं तकरीबन बीस मिनट के बाद दोबारा। इसको एक बार हिला लें और उसके बाद इसको ढाँप दें। अभी स्टीम लगा दें और तकरीबन ट्वेंटी मिनट्स तो लाजमी चाहिए होते हैं mutton के लिए। ट्वेंटी मिनट्स के बाद दोबारा आए हैं, कैप रिमूव करते हैं इसका। तो ये देखें जी ये कंडीशन है। इसको मैंने एक कढ़ाई में निकाल लिया सेपरेट से और इसको मैं अभी इसका जो पानी है उसको ड्राई करूँगी। उसके बाद इसमें ऑयल ऐड करके इसकी भुनाई करेंगे बहुत ही ज़बरदस्त सी। तो ये देखें जी अभी इसका पानी खुश्क हो रहा है। इस टाइम पे मैंने इसमें अदरक डाल दिया चॉप कटा हुआ, ठीक है, लंबाई में, और बारीक कटी हुई हरी मिर्चें डाली हैं इसमें दो से तीन अदद। इसको अच्छे से आपने इसका पानी ड्राई करना है और उसके बाद इसको इस भुनाई करनी है। तो ये देखिएगा आप स्टेप बाय स्टेप आपने कोई भी चीज़ मिस नहीं करनी। इस टाइम पे मैंने इसमें ऑयल ऐड करके अब इसकी भुनाई शुरू कर दी है। तो ये देखें माशाल्लाह कितनी खूबसूरत लुक है।
अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन प्रेस किया करें, फीडबैक लाज़मी दिया करें। ये आपकी तरफ से चाहत होती है, प्यार होता है। अभी मैंने इस टाइम पे इसमें शामिल कर दिया है तकरीबन हाफ़ टी स्पून से कम जो है इलायची पाउडर। अगर आप चाहें तो आप इसमें साबुत इलायचियाँ भी, दो सब्ज़ इलायचियाँ भी डाल सकते हैं, ठीक है। मेरे पास पाउडर अवेलेबल था, मैंने पाउडर डाल दिया है। इलायची पाउडर आप चाहें तो साबुत भी डाल दें, कोई इशू नहीं है, ठीक है। इससे आपका टेस्ट जो है achar gosht का वो बहुत अच्छा आएगा। ये जी अब इसको लगने लगा है achar gosht का टच। ये है कलौंजी, इसको मैंने वॉश कर लिया है। ये हाफ़ टी स्पून है कलौंजी का, ठीक है। इसको मैंने एक दफ़ा अच्छे से धो लिया ताकि इस पर अगर कोई मिट्टी वगैरह हो तो वो रिमूव हो जाए, और फिर मैंने इसमें ऐड किया है। इसको अच्छे से हिला लें और इस टाइम पे अब जाएगा दही। दही को अच्छे से आपने फेंट के शामिल करना है ताकि उसके जो है दही फटे ना, ठीक है। इसको भी हिलाएं और इसको भी थोड़ी देर के लिए ढाँप देंगे, तकरीबन दो से तीन मिनट इसको दम देंगे, ठीक है। दही डाल के आपने, ये एक टिप है बहुत बेहतरीन, आपने दही डाल के कभी भी तेज़ आग पे भुनाई नहीं करनी, ठीक है। अगर आपको बहुत स्मूथ सी ग्रेवी चाहिए ना, बहुत मज़े की ग्रेवी चाहिए, तो आपने उसको दही डाल के आपने उसको ढाँप देना है, ठीक है। और दो से तीन मिनट ऐसे ही रहने देना दम वाली फ्लेम पे। अब लास्ट पे मैंने इसमें शामिल किया कसूरी मेथी। तो मेथी जो है वो मैं अपने घर में भी सुखाती हूँ, उसकी रेसिपी भी मैं आपको बहुत जल्दी बताऊंगी, ठीक है, कि घर पे मेथी किस तरह सुखाते हैं। वैसे भी सर्दी है आजकल, मेथी बहुत अच्छी आई हुई है, तो कोशिश किया करें मेथी घर पे सुखाया करें। कसूरी मेथी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घर पे सुखाई हुई जो मेथी है उसका भी कुछ अपना ही मज़ा है। तो यही देखिए जी, इसको अच्छे से ला लें। माशाल्लाह ये चेक करें आप कितनी मज़े की ग्रेवी बनी है और ये इतना मज़ेदार बना है ना सालन कि मैं आपको क्या बताऊं। खाने में ये बहुत लाजवाब है। मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। तो ये देखें ग्रेवी देखें आप कितनी स्मूथ है, इसका टेक्सचर कितना अच्छा है। ये देखें माशाल्लाह बहुत अच्छा सालन बना है। ये तो बनाते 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 ही समझ लें कि झटपट माशाल्लाह फिनिश हो गए, इतना अच्छा सालन बना है। तो आप कोशिश करें कि आप रेसिपी को अच्छे से नोट किया करें ताकि आप मुझसे भी अच्छी चीज़ें बना सकें, ठीक है। तो ये देखें आप इसका क्लोज शॉट देखें, माशाल्लाह कितनी अच्छी लुक आई है। अभी लास्ट पे हम इस पे जो है ना अदरक गार्निश कर देंगे। ये देखिए जी, Recipes को अच्छे से नोट किया करें, ट्राई किया करें, कमेंट्स किया करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो एक बार फिर बोलती हूँ, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन प्रेस किया करें ताकि आपको मेरी हर नई आने वाली वीडियो मिल जाया करे। अपनी दुआओं में याद रखा करें, अपना बहुत सा ख्याल रखा करें, ख़ुद भी खुश रहा करें, सबको खुश रखा करें, पकाया करें, खाया करें, इंजॉय किया करें। तो ये देखें जी माशाल्लाह ये सब फाइनल लुक्स दिखा रही हूँ। नेक्स्ट मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।